Hi and welcome back to the channel guys, आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं preparation before commencement of new audit. मतलब एक नया ऑडिट शुरू करने से पहले आपको क्या-क्या तैयारी करना पड़ता है उसके बारे में आज हम जानकारी लेंगे और कैसे करते हैं वो भी हम लोग सीखेंगे। ओके, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं preparation before commencement of new audit. ठीक है, यहाँ पे हेडिंग है, देख लीजिए। आपको ये आके पंद्रह मार्क्स के लिए भी आ सकता है, फाइव मार्क्स के लिए भी आ सकता है, depending upon your exam. Okay, तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए ऑब्टेनिंग लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट, मतलब एक लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट आपको मिलेगा तो उसे आपको चेक करना पड़ेगा कि ये सब कुछ लीगली जो कुछ भी यहाँ पे लिखा गया है वो सब कुछ है या फिर नहीं। तो अगर ये आके आपको मिल रहा है बिना कोई कॉन्ट्रैक्ट के तो इसे आप आके ये नहीं कर सकते, मतलब एक लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट नहीं कह सकते हो, क्योंकि यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट में सब कुछ आके लीगली मेंशन किया जाता है, आपका फर्म का नाम, फिर आपका नाम, मतलब आप अगर एक ऑडिट करते हो तो आपको वहाँ पे फर्म का नाम भी लिखा होगा, सब कुछ यहाँ पे आपको चेक करना पड़ेगा। फिर आपको देखना पड़ेगा कि ये किसके तरफ से आ रहा है, मतलब मैनेजमेंट के तरफ से आपको अपॉइंट किया जा रहा है या फिर कोई आउटसोर्सिंग हो रहा है। ओके, तो यहाँ पे आपको ये सब कुछ जानकारी प्राप्त करना पड़ेगा। फिर ये डिटेल जो कुछ भी यहाँ पे मेंशन है वो करेक्ट है या फिर नहीं, वो सब कुछ आपको देखना पड़ेगा। तो ये हो गया हमारा ऑब्टेनिंग लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट। ठीक, तो गाइस यहाँ पे देखिए प्रीवियस auditor. प्रीवियस auditor का मतलब होता है कि जो कोई भी आके आप जो बिजनेस को आप आके ऑडिट करने वाले हो, उनका जो कोई भी आके ऑडिट किया था पिछले साल, मतलब प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में, तो उनके पास से आपको ये ऑब्जेक्शन है क्या, वो सब कुछ आपको एक लेटर में लिख के लेना पड़ेगा, जिससे कि आपके पास क्लियर एक डॉक्यूमेंट्स हो जो कि आप आके दिखा सकते हो इन फ्यूचर अगर कोई भी ऑब्जेक्शन आता है आपके तरफ से। ठीक, तो यहाँ पे आप आपके प्रीवियस auditor से पूछ सकते हो क्या ये कोई आप उनको ऑब्जेक्शन है आपके auditing से, तो ये आप आके पूछ सकते हो। आप अपने आप को सोचिए कि आप एक auditor हो, आप आके कंपनी में जा रहे हो ऑडिट करने के लिए, उस हिसाब से आप अपना पोजीशन रख के आप आके लिखोगे तो आपको अच्छा मार्क्स मिलेगा। मान के चलना पड़ेगा कि आप एक auditor हो, आप, आप आके एक बिजनेस का ऑडिट करने जा रहे हो, तो आपको पुराने auditor से परमिशन लेना पड़ेगा। तो इससे आप आके मॉरल ड्यूटी भी कह सकते हो एक auditor का। ओके, तो आपको जाके पूछना पड़ेगा प्रीवियस auditor से क्या उसे कोई ऑब्जेक्शन है या नहीं। ठीक, तो नेक्स्ट टाइम पे देखिए ऑडिट स्टाफ। ऑडिट स्टाफ वो लोग होते हैं जो कोई भी आपके अंडर, मतलब सीए के अंडर आके काम करते। सीए मतलब auditor ही आके, एक सीए ही आके auditor होता है जो कि कंपनी का बुक्स ऑफ अकाउंट्स चेक करता है। यहाँ पे सीए के अंडर बहुत सारे आर्टिकलशिप करने के करने के लिए लोग आते हैं। ओके, मतलब जो कोई भी यहाँ पे सीए करना चाहता है तो उसे आर्टिकलशिप कंप्लीट करना पड़ता है। तो वो आर्टिकलशिप के दौरान वो आके सीखता है auditor के अंदर, मतलब सीए के अंदर कि क्या-क्या काम होता है एक सीए का। तो ऑडिट भी एक उसी के अंदर काम आता है सीए का। तो यहाँ पे ऑडिट स्टाफ आके आप आके कह सकते हो इंटरमीडिएट जो एग्ज़ाम दे रहा है या फिर जो आके प्रिपेयर कर रहे हैं सीए के लिए, वही लोग आके ऑडिट स्टाफ होते हैं। ओके, तो ऑडिट स्टाफ आके उन्हीं लोगों के लिए अपॉइंट किया जाता है। तो ऑडिट स्टाफ को आके आपको जनरल रूल्स देना पड़ेगा कि वो आके क्या मैनेज करेंगे। ओके, वो आके क्या ट्रायल बैलेंस सब कुछ मेंटेन करेंगे कंपनीज का, या फिर कोई और दूसरा काम, वो सब कुछ आपको अपॉइंट करना पड़ेगा। और एक ऑडिट स्टाफ के ऊपर ज़्यादा वर्कलोड नहीं दे सकते हो, क्योंकि उन लोगों को एक लिमिटेड मतलब एक थोड़ा सा जानकारी आपको देना पड़ेगा और एक स्पेसिफिक निश के ऊपर उनको बिठाना पड़ेगा, ठीक। तो यहाँ पे ऑडिट स्टाफ आप आके डिसाइड करोगे जितना काम होगा उसके ऊपर आप आके देखोगे कि कितना ऑडिट स्टाफ चाहिए, वो सब कुछ आपके आपको देखना पड़ेगा डिपेंडिंग अपॉन वर्कलोड। ओके, तो यहाँ पे ऑडिट स्टाफ हम लोगों ने कंप्लीट किया। नेक्स्ट आते हैं यहाँ पे knowing the nature and scope of his duties. इसका मतलब यहाँ पे auditor होता है। ओके, तो auditor यहाँ पे बात कर लेते हैं। Okay, knowing his nature and scope of, knowing the nature and scope of auditor's duty. तो auditor का जो ड्यूटी है वो सब कुछ यहाँ पे उसे पता होना चाहिए। मतलब जब उसे अपॉइंटमेंट ऑफ लेटर मिलता है तो उसी के अंदर मेंशन रहता है कि किस वजह से आके auditor को अपॉइंट किया जा रहा है, क्या ये आके बुक्स चेक करने के लिए अपॉइंट हो रहा है या फिर आके कंटिन्यूस ऑडिट के लिए इसे अपॉइंट किया जा रहा है, मतलब auditor को अपॉइंट किया जा रहा है, या फिर फाइनल ऑडिट के लिए। सब कुछ यहाँ पे आपको जानकारी दिया जाता है, तो सब कुछ आपको यहाँ पे डिटेल से चेक करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए knowledge of the system of accounting employees, knowledge of the system of accounting knowledge of employees. Okay, यहाँ पे अब बात करते कि आपके पास मतलब आप आके अपने को सीए समझिए, तो सीए के पास आके सब कुछ यहाँ पे जानकारी होना चाहिए अकाउंटिंग एम्प्लॉयज़ के बारे में। ओके, मतलब वो लोग आके किस तरह से अकाउंटिंग करते हैं, मतलब किस टेक्निक के ऊपर ये लोग काम कर रहे हैं और कैसे करें, वो सब कुछ यहाँ पे जानकारी होना चाहिए एक auditor को, जिससे कि वो फ्यूचर में जब ऑडिट कर सके तो आसानी से वो आके ट्रेस कर सके कि कैसे इस ऑडिट को कंप्लीट किया जाता है ज़्यादा से ज़्यादा टाइम ना लेते हुए। ओके, तो इसे आप कहते हो कि knowledge of system of auditing employees. उसके बाद यहाँ पे हम बात करेंगे कि obtaining the list of principal officer of the client's organisation. इसका मतलब ये है कि आपका जो कोई भी क्लाइंट है उसके ऑर्गेनाइजेशन में जो प्रिंसिपल ऑफिसर है, प्रिंसिपल ऑफिसर का मतलब क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। प्रिंसिपल ऑफिसर मतलब जो हेड ऑफिसर होते हैं, मान के चलिए सी टी ओ हो गए, फिर सी ई ओ, सी एफ ओ, उस जो कोई भी होते हैं उनका आपको जानकारी होना चाहिए कि उनका क्या-क्या पावर है इस कंपनी के अंदर या फिर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, और उनका कितना Finance होता है। मतलब मान के चलिए उनको रेमुनरेशन मिल रहा है या फिर सैलरी, जो कुछ भी आप यहाँ पे Finance के अंदर लेके आ सकते हो वो सब कुछ कितना मिल रहा है, वो सब कुछ जानकारी आपके पास होना चाहिए as a auditor. Okay, principal officer जो कोई भी है उनका सब कुछ जानकारी आपके पास होना चाहिए, ठीक।
तो ये सब कुछ आपको यहाँ पे लेना चाहिए और फिर उनका नाम, सब कुछ, पोजीशन, पावर, वो सब कुछ आपको जानकारी होना चाहिए एज auditor. नेक्स्ट टाइम पे आते हैं knowledge of internal control in office in force in the client business. यहाँ पे आपको, आप एज ए auditor जाते हो तो यहाँ पे आपको इंटरनल कंट्रोल के बारे में जानकारी होना चाहिए उस बिजनेस के अंदर। यहाँ पे मान के चलिए आप आके एक ट्रांजैक्शन को एक अकाउंटेंट आके एंटर करते हैं, ठीक। अकाउंटेंट के ऊपर कौन होता है? अकाउंटेंट के ऊपर होता है इंटरनल Auditor, ठीक। इंटरनल Auditor, internal Auditor के ऊपर आते हैं जो कोई भी दूसरे लोग, तो ये एक फ्लो बन रहा है, ठीक है। इसे आप कह सकते हो इंटरनल कंट्रोल। ये फ्लो के वजह से ये जो फर्स्ट स्टेप है इसके अंदर सब कुछ करेक्ट होगा, ठीक। ये फ्लो के वजह से सेकेंड स्टेप भी करेक्ट होगा। इससे आके Auditor को मदद मिलता है इंटरनल कंट्रोल से कि वो जल्द से जल्द अपना काम ख़त्म कर सके, ठीक। यहाँ पे मेन Auditor का काम होता है वेरिफिकेशन और सब कुछ जानकारी लेना बिजनेस का कि कोई भी प्रॉब्लम ना हो बिजनेस के अंदर, या ये जो कुछ भी यहाँ पे मेंशन कर रहे हो सब कुछ सही सच हो, तो कैसा करेगा वो सब कुछ वेरीफाई करेगा। लेकिन यहाँ पे इसका काम आसान हो जा रहा है क्योंकि जो फर्स्ट स्टेप है वेरीफाई हो रहा है सेकेंड स्टेप से, तो एक कंटिन्यूसली चेन बन रहा है जिसके मदद से Auditor को हेल्प मिल सकता है कि वो जल्द से जल्द ये बिजनेस का ऑडिट कंप्लीट कर सके। क्योंकि Auditor को आके अपना जो ऑडिट प्लानिंग करेगा तो उसे टाइमिंग भी दिखाना पड़ेगा कि इतने घंटे में हम लोग इतना सब कुछ कर लेंगे, तो टाइमिंग का भी यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस होता है, ओके, ठीक। तो यहाँ पे हम लोगों ने देख लिया knowledge of internal control in force in the client's business. Client के बिजनेस के अंदर इंटरनल कंट्रोल कैसा चल रहा है वो भी आपको जानकारी होना चाहिए एज अ Auditor. तो ये भी हमारा ख़त्म हुआ। फिर ये देखिए obtaining the list of books, मतलब लिस्ट ऑफ बुक्स आपको पता है कि क्या बुक होता है, एज अ अकाउंटेंट क्या क्या मेंटेन करना पड़ता है, क्योंकि हम लोग आके एज अ Commerce स्टूडेंट आपको स्टार्टिंग से ही आपको पता होता है कि ट्रायल बैलेंस, लेजर, जर्नल और कई सारे अलग अलग बुक्स को मेंटेन करना पड़ता है एज अ बिजनेस। तो वो सब बुक्स को यहाँ पे लिख के रखना पड़ता है Auditor को, क्योंकि कोई भी बुक अगर यहाँ पे मतलब auditing के टाइम पे अगर गायब होता है तो सब कुछ Auditor के ऊपर आता है, क्योंकि यहाँ पे अगर वो लिस्ट बना के जाता है बुक्स का तो पकड़ने में आसानी रहेगा कि कोई भी बुक यहाँ पे गायब नहीं हुआ है और Auditor को आसानी से कोई भी फ्रॉड या फिर कोई भी एरर है तो इसे पता चल जाएगा, ओके। तो यहाँ पे देखिए obtaining the list of books, जो कोई भी बुक्स यहाँ पे बिजनेस में मेंटेन हो रहा है वो सब कुछ यहाँ पे लिख के रखना पड़ता है Auditor को, ओके, ऑडिट स्टार्ट करने से पहले। फिर देखिए study of the previous years financial statement, पिछले साल का जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है मतलब बैलेंस शीट है उसको गौर से एग्जामिन करना पड़ता है, मतलब चेक करना पड़ता है कि एक एक स्टेप्स यहाँ पे करेक्ट से फॉलो किया गया था कि नहीं, क्योंकि पिछले साल का जो ऑडिट मतलब ऑडिट हुआ था उसके ऊपर ही आपका ये साल का ऑडिट के ऊपर बहुत सारा ये पड़ेगा, इम्पैक्ट पड़ेगा। तो यहाँ पे पिछले साल का जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है उसे आपको बहुत ही ज़्यादा गौर से देखना पड़ता है, क्योंकि उसका क्लोजिंग बैलेंस वो सब कुछ यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक। तो study of the previous years financial statement.
तो हो गया हमारा ये। फिर देखिए यहाँ पे study of the important document. Important documents यहाँ पे बहुत कुछ हो सकता है, जैसे कि कोई नया बिल्डिंग लिया है या फिर लैंड लिया है तो सब कुछ यहाँ पे आपको चेक करना पड़ता है डॉक्यूमेंट में, टाइटल सब कुछ। यहाँ पे अलग अलग स्टेप्स रहते हैं गाइस ये auditing के अंदर, वो सब कुछ हम लोग इसी सब्जेक्ट के अंदर पढ़ेंगे, तो वो सब कुछ हम लोग आने वाले दिनों में देखेंगे। ओके, तो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट का आपके पास कॉपी होना चाहिए, ठीक। कॉपी मतलब रिसिप्ट होना चाहिए, उसका जेरोक्स कॉपी आप रख सकते हो। फिर मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन का सब कुछ डेटा, फिर आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन मतलब इंटरनल जो कोई भी ट्रांजैक्शन हो रहा है या फिर एक्सटर्नल जो कुछ भी काम हो रहा है वो सबका डॉक्यूमेंट्स आपके पास होना चाहिए एज अ सी ए या फिर आप कह सकते हो एज अ auditor. तो बाद में यहाँ पे आता है कि ascertaining the nature of business. Ascertaining the nature of business मतलब नेचर मतलब बिजनेस का जो कोई भी यहाँ पे ये है मतलब मेन चीज़ करते हैं उसके बारे में आपको जानकारी होना चाहिए। नेचर का मतलब मान के चलिए आप आके यहाँ पे ट्रेडिंग का एक बिजनेस शुरू कर रहे हो, ट्रेडिंग का बिजनेस यहाँ पे मान के चलिए आप अपस्टॉक की एक बिजनेस है, तो अपस्टॉक में आके ट्रेडिंग होता है, तो यहाँ पे कितना पैसा आया है, कितना पैसा गया है, कितना चार्ज हुआ है, कितना गवर्नमेंट को दिया है, वो सब कुछ यहाँ पे मेंटेन करके रखना पड़ता है। तो आपको जानकारी होना चाहिए कि जो कोई भी बिजनेस का आप ऑडिट करो तो उनका नेचर ऑफ बिजनेस क्या है, क्या लोग मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, ट्रेडिंग करते हैं या फिर सर्विस प्रोवाइड करते हैं, तो ये आपके पास जानकारी होना चाहिए। तो एज ए सी ए आपको ये सब कुछ आके ऑडिट करने से पहले ए टू जेड ये सब कुछ आपके पास होना चाहिए, फिर ही आप आके auditing स्टार्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे हम लोगों ने सीख लिया है कि preparation before commencement of new audit आपको क्या-क्या चाहिए और क्या नहीं चाहिए। अगर ये नया बिजनेस है तो आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स नहीं चाहिए, जैसे कि यहाँ पे प्रीवियस जो auditor है उसका कोई भी ये नहीं चाहिए आपको, मतलब परमिशन नहीं चाहिए या फिर आपको मॉरल ड्यूटीज़ नहीं दिखाना पड़ता है, क्योंकि सबसे पहले auditor आप ही आए हो इस बिजनेस के अंदर, तो कुछ आपको रेस्ट्रिक्शन है और कुछ ऑब्लिगेशंस आपको फॉलो करना पड़ता है, वही हम लोगों ने यहाँ पे देखा है। आपके पास कोई भी दूसरा डाउट है, कोई ये आपको समझ में नहीं आ रहा है तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं आराम से आपको समझा सकता हूँ या फिर नया वीडियो बना के डाल दूँगा जिससे कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा मदद मिल सके। ओके, तो अगले वीडियो में मिलते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और आप चाहे तो इसे रिवाइज भी कर सकते हो बाद में आके। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियोस आपके लिए लेके आते रहता हूँ। Thank you for watching this video guys, thank you.